देशभर में वोटिंग के एक से बढ़कर एक रंग दिखे, लेकिन सबसे मजेदार रंग गाजियाबाद में दिखा, जहां एक बहू सास को जबरन पकड़कर पोलिंग बूथ तक लेकर आई। सास नेताओं से इतनी खफा थी कि वोट डालने को राजी ही नहीं थी।
अरे यूं दिया आपका बन जाएगा, मुझसे कही उन्होंने जो वोट मांगने गए हाथ जोड़ के कि मैं आपका हम देंगे, आपका बनाएंगे।
दुनिया की सबसे छोटी महिला के तौर पर पहचानी जाने वाली ज्योति आमगे भी नागपुर में पोलिंग बूथ तक पहुंची और अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया। नागपुर से ही एक राज्यसभा सांसद डॉक्टर विकास महात्मे अपनी समाज सेवी छवि के मुताबिक साइकिल पर बैठकर पोलिंग बूथ तक पहुंचे और वोट डाला। महाराष्ट्र के गोंदिया में दूल्हा दुल्हन गाजे बाजे के साथ पोलिंग बूथ पहुंच गए। शादी की रस्में निभाने से पहले लोकतंत्र की रस्म निभाई। नोएडा में तो एक जनाब इतने जागरूक दिखे कि लंदन से लौटकर एयरपोर्ट से सीधे पोलिंग बूथ पहुंच गए। चुनाव आयोग ने देश में कई जगहों पर महिलाओं के लिए खास पोलिंग बूथ बनाए थे। गुलाबी रंग में रंगे बूथ महिलाओं की लोकतंत्र में बराबर भागीदारी का न्योता देते हैं। उत्तराखंड के कोटद्वार का ये बूथ भी यही संदेश देता दिखा। हालांकि तस्वीर हर जगह इतनी खूबसूरत नहीं दिखी। गया का ये पोलिंग बूथ वोटरों का इंतजार करता रह गया। समस्याओं से जूझते लोगों ने यहाँ वोटिंग का बहिष्कार किया। आंध्र प्रदेश में मतदान पर हिंसा का साया दिखा। कई जगहों पर वाईएसआर कांग्रेस और टीडीपी कार्यकर्ताओं के बीच झड़प हो गई। अनंतपुरम में तो टीडीपी के कार्यकर्ता की हत्या ही कर दी गई। बिहार के नवादा में एक पोलिंग बूथ पर गोली चल गई। उपद्रवियों ने वोटिंग रोकने की कोशिश की। पश्चिम बंगाल के कूच बिहार में भी पोलिंग बूथ पर हंगामा हो गया। उपद्रवियों ने ईवीएम में तोड़फोड़ करके वोटिंग में रुकावट डाली। हिंसा और वोटरों की नाराजगी की इन कुछ घटनाओं को छोड़ दें तो कुल मिलाकर मतदान शांति से हुआ।